नमस्कार, PRAYAGRAJ EDUCATION के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हम आज जीवाणु में अंतर, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के बीच में क्या अंतर होता है इसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो इसमें कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो होता है उसकी कोशिका भित्ति काफ़ी मोटी होती है, ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति उसकी अपेक्षा पतली होती है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में पेप्टाइडोग्लाइकान की ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, बहुत अधिक मात्रा, जैसे सत्तर से अस्सी परसेंट, तथा लिपिड की मात्रा इसमें कम होती है। जबकि ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया जो होता है उसमें पेप्टाइडोग्लाइकान की मात्रा काफ़ी कम होती है, लिपिड की मात्रा अधिक होती है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में टिकोइक अम्ल जो होता है उपस्थित होता है, जबकि ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में टिकोइक अम्ल अनुपस्थित होता है, है ना। उसके अलावा है कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो होता है वो क्या होता है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट, प्रतिजैविकों के प्रति कम रोधी होता है, रेजिस्टेंट कम होता है, लेकिन जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होता है वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट होता है। कोई भी दवा आप खाएंगे तो उसका असर इस पर कम पड़ता है, जबकि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को वो मार सकता है। इसके अलावा है कि ये लाइसोसोम के प्रति अधिक प्रतिरोधी होते हैं, जबकि ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया लाइसोसोम के प्रति कम प्रतिरोधी होते हैं। ठीक, तो ये होता कैसे है इसके बारे में थोड़ा सा हम देख पाएंगे। कैसे पता चलता है कि कौन सी बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव है, कौन सी बैक्टीरिया ग्राम निगेटिव है। तो एक स्टैनिंग की जाती है, एक पूरा ग्रुप ले लिया जाता है बैक्टीरिया का और उसमें क्रिस्टल वायलेट को पहले डाला जाता है पूरे बैक्टीरिया पे। मतलब यहाँ तो अलग-अलग करके दिखाया गया है, जैसे एक हम कोई भी देखिए यहाँ पे स्लाइड ली गई है, स्लाइड में पहले से क्लियर नहीं है कौन सी बैक्टीरिया है कौन सी नहीं है। तो अगर इस स्लाइड को हम ले लेते हैं या फिर उस स्लाइड में हम पूरी बैक्टीरिया को डाल देते हैं, बैक्टीरिया को डालने के बाद पहले क्रिस्टल वायलेट को डाला, फिर उसके बाद आयोडीन को डाला, तो सारे बैक्टीरिया कैसे हो गए, ब्लू कलर के हो गए। फिर उसके बाद इन बैक्टीरिया पे हमने क्या डाला, अल्कोहल को डाला। अल्कोहल को डालने के बाद जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया रहे हैं वो अपना ब्लू कलर लिए रह गए, लेकिन ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया का कलर लेस हो गया, मतलब उनका कलर जो रहा है वो धुल गया। अगली स्टेनिंग जो है सफ्रेनिन के द्वारा की गई, जिसमें ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का कलर ब्लू ही रहा, लेकिन ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया का कलर जो है वो ऑरेंज हो गया। ऐसा हुआ क्यों? इसके पीछे कारण ये है कि जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, अभी हमने अंतर जो देखा है, तो एक स्लाइड लेते हैं तो उसके द्वारा हम समझा पाएंगे आपको। जैसे मान लेते हैं कि ये कोई बैक्टीरिया है, उसमें मेम्ब्रेन्स पाई जा रही हैं, ये हम मान लेते हैं ये ग्राम पॉजिटिव है और ये ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, इसमें भी एक सेल मेम्ब्रेन हो गई, सेल वाल, सेल वाल बाहर की ग्लाइकोकैलिक्स की मेम्ब्रेन जिसे आउटर मेम्ब्रेन कहेंगे। तो जो सेल मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन की बात करते हैं तो दोनों के सेल मेम्ब्रेन फास्फोलिपिड की बनी होती है, फास्फोलिपिड की बनी हुई है। लेकिन जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है इसमें यहाँ पर इसकी सेल वाल पेप्टाइडोग्लाइकान की बनी होती, काफ़ी मोटी सेल वाल पाई जा रही है, पेप्टाइडोग्लाइकान की बहुत मोटी कवरिंग पाई जा रही है, इतनी मोटी कवरिंग पाई जा रही है, ठीक, काफ़ी मोटी है, ये सेल मेम्ब्रेन है। लेकिन जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है इसमें पेप्टाइडोग्लाइकान की लेयर काफ़ी पतली पाई जा रही है, बहुत पतली है, उसकी अपेक्षा बहुत पतली पाई जा रही है। लेकिन इसमें जो होता है इसके अलावा पेप्टाइडोग्लाइकान के अलावा इसमें लिपिड की लेयर पाई जाती है, लिपिड की लेयर पाई जा रही है। और ये दोनों की आउटर मेम्ब्रेन है, आउटर मेम्ब्रेन है। तो जो इसकी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है इसकी आउटर मेम्ब्रेन पे टिकोइक एसिड उपस्थित होता है, टिकोइक अम्ल उपस्थित, टिकोइक अम्ल उपस्थित होता है। अभी जो जब स्टैनिंग की जाती है, जब स्टैनिंग की जाती है, मान लेते हैं कि हमने यहाँ पे क्रिस्टल वायलेट को डाला, क्रिस्टल वायलेट, वायलेट को डाला, फिर उसके बाद हमने क्या किया, आयोडीन डाला, डी आयोडीन डाला, तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया रही है उसकी वाल इतनी मोटी है कि इसने कलर को ले लिया, फिर उसके बाद यहाँ से कलर बाहर निकल नहीं पाया, है ना। लेकिन जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया रहा है इसमें से कलर, इसकी लेयर जो है वो काफ़ी पतली है, तो इसीलिए यहाँ से कलर बाहर रिमूव हो गया। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे जब अल्कोहल डाला, अल्कोहल डाला तो इनके कलर क्या हो गए, इसके ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के कलर रिमूव हो गए, लेकिन ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का कलर वैसा का वैसा ब्लू ही बना रहा। फिर सेफ्रॉन डाला गया, सेफ्रानिन, ठीक, सेफ्रानिन जब डाला गया तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो है वो ब्लू ही रहा, वो कैसा रहा, ब्लू ही रहा। लेकिन ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया कैसा हो गया, ऑरेंज कलर का हो गया, ऑरेंज कलर का हो गया। इसके ऊपर एक कवरिंग पाई जाती है ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के ऊपर, जिसे क्या कहा जाता है, कैप्सूल कहा जाता है। इसीलिए ये कैसे होते हैं, antibiotic resistant, antibiotic resistant, रेजिस्टेंट होते हैं। ठीक, इस चित्र के माध्यम से आप समझ पाएंगे। इसमें एक स्लाइड लाए हुए हैं आपके लिए हम, जिसमें दिया गया है कि ये, ये एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, ये दूसरी ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है। तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में आप देख पा रहे हैं ये टिकोइक एसिड, ये सेल, उसकी सेल मेम्ब्रेन है जो किसकी बनी, फास्फोलिपिड के। ग्लाइकोप्रोटीन की लेयर काफ़ी मोटी पाई जा रही है। इसी में देखिए ये टिकोइक एसिड, लाइपोटिकोइक एसिड इसमें जगह जगह पर उपस्थित है, जो क्या कर रहा है कि यहाँ पर जो जब स्टैनिंग होने के बाद, स्टैनिंग जब हो जा रही है, इसमें इसमें जब स्टैनिंग हो जा रही है तो जो इसमें टिकोइक एसिड उपस्थित है, इसमें टिकोइक एसिड उपस्थित है उसको यहीं पे बांध ले रहा है, उसको बाहर जाने ही नहीं दे रहा है। आयोडीन के कलर को, वायलेट के कलर को, जब कलर बाहर ही नहीं जाएगा एल्कोहल धुलने पे तो दूसरा कलर कैसे पकड़ेगा, है ना। लेकिन ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में क्या हो रहा है, ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की ये सेल मेम्ब्रेन है, यहाँ पेप्टाइडोग्लाइकान की लेयर इसकी अपेक्षा काफ़ी पतली है, इसकी अपेक्षा काफ़ी पतली है, प्लस लाइपोप्रोटीन की लेयर पाई जा रही है, ये आउटर मेम्ब्रेन है। तो लाइपोप्रोटीन की लेयर यहाँ पे भी पाई जा रही है लेकिन इसमें अनुपस्थित है, और पेप्टाइडोग्लाइकान की जो लेयर है इसकी अपेक्षा काफ़ी पतली है। जब इसकी अपेक्षा ये लेयर पतली है तो क्या हो रहा है कि लेयर पतली होने के कारण यहाँ से, अब यहाँ पर टिकोइक एसिड भी उपस्थित नहीं है, तो यहाँ से पूरे के पूरे जो कलर हैं, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन के कलर हैं, वो क्या हो रहे हैं, बाहर रिमूव होते जा रहे हैं। आपके लिए ये चित्र लाए हैं, इस चित्र का आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं और आप इस चित्र के माध्यम से समझ भी सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने का फ़ायदा आपको ये हो जाता है कि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।